Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से घर ही के सामान से हम फेस पैक कैसे बना सकते हैं वो बताऊंगी। तो आप देख सकते हो सामने रिजल्ट है, बिल्कुल आसान तरीके से घर ही के सामान से आप फेस पैक बनाओगे और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फर्स्ट अटैम्प्ट में आप बहुत ही ज़्यादा चौंक जाओगे, शौक हो जाओगे, बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट होते हैं। तो आप देख सकते हो बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कॉफ़ी ले ली है, कॉफ़ी के साथ साथ मैंने चीनी ले ली है। तो दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे। तो आधी से थोड़ी सी कम चम्मच मैंने कॉफ़ी की ले ली है और इस तरीके से मैंने एक चम्मच के लगभग चीनी ले ली है। तो इन दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और चम्मच थोड़ी छोटी वाली है, बड़े साइज़ की नहीं ली है मैंने, और मैं एक मेंबर के लिए बना रही हूँ इसीलिए मैंने इतनी ली है। अगर आप चाहो तो आप इसका डबल कर सकते हो, अगर दो तीन लोगों के लिए आप बना रहे हो तो। तो सबसे पहले आपको चीनी और कॉफ़ी को सबसे पहले मिक्स कर लेना, उसके बाद आपको डालना है इसमें कच्चा दूध। तो ये आप देख सकते हो, खुद मैंने आपको दिखाया है, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आएगा अगर आप इसको फर्स्ट बार में भी लगाओगे तो। तो इस तरीके से अब इसमें कच्चा दूध डालेंगे। तो इसमें दो चम्मच के लगभग दूध डालना है कच्चा। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी और अगर आपने इसको यूज़ कर लिया शादी पार्टी में जाने से पहले तो आप बहुत ही ज़्यादा चौंक जाओगे, फेशियल जैसा ग्लो लेके आएगी आपकी स्किन पे। साथ साथ में जितने भी हेयर होते हैं हमारे फेस पे बिल्कुल उसको रिमूव कर देगी। तो इस तरीके से तीनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। और ये कॉफ़ी है ना, वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होती है। ये वेट लॉस तो करती है, साथ साथ में ये हमारे फेशियल जैसा लुक भी लाती है फेस पे। अगर आप इसको सही तरीके से आपने लगा लिया और अगर आपने इसको यूज़ रेगुलरली कर लिया ना तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपको इसको, ये जो मैं बना रही हूँ फेस पैक, उसको आपको हफ्ते में दो से तीन बार लगाना है। आपके फेस पे ग्लो अपने आप ही आने लग जाएगा। साथ साथ में बिल्कुल जो कालापन है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो ये मैंने दो चम्मच के लगभग इसमें आटा डाला था। आटा जो हम रोटी बनाते हैं ना, वही वाला मैंने आटा लिया है। आप चाहो तो बेसन यूज़ कर सकते हो, बट बेसन भी आप स्किप करके आटा यूज़ करोगे ना तो आटे का ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। क्योंकि क्या होता है ना, कुछ लोगों के घर में अवेलेबल नहीं होता है बेसन, तो आटा तो सभी के घर में अवेलेबल होता है। रोटी बनाते टाइम आटा तो सभी के घर में मिल जाता है, तो आप आटे से ही बना सकते हो। और इसमें जितनी भी मैंने चीज़ें डाली हैं डाली हैं वो सभी ज़रूरी है इस रेसिपी के लिए, तो आपको किसी भी चीज़ को स्किप नहीं करना है। तो अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम रोज़ एसेंस, आप इसको गुलाब जल बोलते हो तो वो डाल देना आपको एक चम्मच के लगभग। और इस अगर आपने इस फेस पैक को लगा लिया तो आपके चेहरे पे इतना अच्छा ग्लो आएगा, साथ साथ में जितना भी डार्क सर्कल्स आपको बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है ना, कॉफ़ी अगर आप लगाते हो रेगुलरली तो आपके नीचे जो आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स आते जाते हैं ना, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। तो अगर आप शादी पार्टी में जाने से पहले अगर कहीं पे भी आप कोई भी स्पेशल ओकेजन में जा रहे हो तो आप एक बार मैं आपको रिकमेंड करूँगी ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने आपको लाइव रिजल्ट भी देख के दिखा के बताए हैं। तो इसको मैं आपको लगाना भी बताऊंगी किस तरीके से लगाते हैं। बनने में तो बहुत ही आसान है, ये बन के तैयार हो चुकी है। आपको अच्छी तरीके से इसको सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसको अच्छी तरीके से फेंटना है आपको। तो ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। आपको तुरंत नहीं लगाना है, आपको डेढ़ से दो मिनट के लिए रुकना है, इसको रखने देना है ताकि सभी चीज़ें अच्छी तरीके से एक दूसरे में मिक्स हो जाएँ। तो ये बिल्कुल अच्छी तरीके से बन के तैयार हो चुका है, आप ये देख सकते हो। ये थोड़ा सा मेरे को ना फेस पैक थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, तो इसीलिए मैं इसमें आप देख सकते हो थोड़ा सा ये टाइट इस तरीके से लग रहा है। तो इसमें हम फिर से थोड़ा सा कच्चा दूध डालेंगे। तो तीन चम्मच के लगभग मैंने कच्चे दूध के लिए है।
तो वो डालेंगे। आपको एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके आपको डालना है। तो ये मैंने देख सकते हो एक चम्मच के लगभग इसमें फिर से ऊपर से दूध डाल दिया, तो उसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इस इस फेस पैक से आपको कोई भी एलर्जी नहीं होगी, तो बहुत ही आसान तरीके से ये आपके फेस पे भी लग जाएगा, साथ साथ में ग्लो भी लेके आएगा और ये हमारे चेहरे को गोरा आप करने में भी मदद करेगा। आप चाहो तो हाथ पैरों में लगा सकते हो और बॉडी पे भी लगा सकते हो, चाहे तो आप नेक पे भी लगा सकते हो। ये बहुत ही आसान तरीके से काम करेगा और इसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे होते हैं और शॉकिंग रिज़ल्ट देखने को मिलते हैं। मैंने इसको बहुत बार ट्राई किया है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है ये। तो ये फेस पैक बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है हमारे आटे का। तो ये मैंने आप देख सकते हो, अभी मैंने बिल्कुल ये इसको फेस पे लगाऊंगी तो मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आपको लगाना है। तो आपको सबसे पहले तो अच्छी तरीके से जूड़ा बना लेना है, कुछ भी बना लेना है, बालों को आपको नहीं आने देना है फेस पे। तो लिप्स और आइज़ को छोड़कर आप पूरे फेस पे इसको लगा लेना है। आप चाहो तो नेक पे लगा सकते हो। तो सबसे पहले तो इसको इस तरीके से आपको लगा लेना है, अप्लाई कर लेना है चेहरे पे। और आपको चेहरे पे अप्लाई करने के बाद अच्छी तरीके से मसाज भी करनी है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो अच्छी तरीके से आपको इसको मसाज कर लेनी है। तो इस तरीके से ना आप देख सकते हो अच्छे तरीके से इसकी मसाज कर लेंगे चेहरे पे। सबसे पहले तो आपको लगा लेना है, उसके बाद आपको अच्छी तरीके से इसको पूरे चेहरे पे लगाने के बाद मसाज करनी है। तो मैंने आप देख सकते हो दो उंगलियाँ ली हैं हाथों की, तो उससे अच्छे तरीके से इसकी मसाज करेंगे ताकि जो भी कचरा है, जो भी डस्ट पार्टिकल्स है चेहरे पे, वो बिल्कुल साफ़ हो जाए, ख़त्म हो जाए। तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे इस तरीके से। तो आपको इस तरीके से रब करना है और जहाँ पे भी अगर आपके हेयर्स है तो वहाँ पे आप लगा सकते हो, इसको अच्छे तरीके से रब कर सकते हो, उससे बिल्कुल हेयर रिमूव हो जाते हैं और ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये फेशियल जैसा लुक आप और ग्लो लेके आएगा चेहरे पे। और एक घर ही की चीज़ें हैं तो आपको ना कोई भी नुकसान देने वाली चीज़ें इसमें मैंने डाली नहीं है, केमिकल चीज़ों का आपको यूज़ करना ही नहीं है। तो जो आप पार्लर में हज़ारों रुपए खर्च करके आते हो, एक बार ये वीडियो देखकर आप ये ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आप एक बार तो खुद भी शौक हो जाओगे, इतना अच्छा ही ग्लो देगा चेहरे पर। फर्स्ट अटैम्प्ट में ये देख सकते हो। तो अच्छे तरीके से मैंने इसको रब कर लिया है। तो अब इसको ना पंद्रह मिनट के लिए रखना है चेहरे पे और फिर इसको साफ़ कर लेना है पानी से। तो अब इसको ना थोड़ा सा हम सूखने के बाद इसको अब धुल लेंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं अभी, तो अब इसको वॉश कर लेते हैं चेहरे को। तो ये देख सकते हो मैंने इसको चेहरे को वॉश कर लिया है। पहले कितना चेहरा आप देख सकते हो डार्क था और अब देख सकते हो कितना वाइट हो चुका है चेहरा। तो अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करोगे ना तो आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छे देखने के मिलेंगे। तो ये देख सकते हो मैंने आपको लाइव रिजल्ट दिखा के बताया। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप खुद भी अमेजिंग हो जाओगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, थैंक.